Next9news bhojpuriya के सब्सक्राइब करी और लेटेस्ट अपडेट खातिर बेल के आइकन वाला बटन दबाई।
हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रियंका आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करती हूँ भोजपुरी बायोग्राफी में। दोस्तों, सफलता की डगर चलते चलते हमारे सितारे कभी कभी कामयाबी के सागर में गोते लगाने लग जाते हैं, लेकिन इन कामयाबी की राह के पहले एक वो राह भी होती है जहां से उन्होंने अपने सफ़र की शुरुआत की हो, जहां से उन्होंने अपनी कहानी का आगाज़ किया है। वैसे आज के समय की अगर बात की जाए तो अब सितारों के फैंस तो हमेशा बेकरार ही रहते हैं कि कब उनसे जुड़ी कोई खबर सामने आए और वो अपने पसंदीदा स्टार्स को और ज़्यादा जान पाए। और इसीलिए आज हम आपके लिए लेकर आए हैं भोजपुरी इंडस्ट्री की नंबर 1 एक्ट्रेस amrapali dubey के जीवन से जुड़ी जानकारी। वैसे amrapali dubey का जन्म 11 जनवरी 1987 को हुआ था गोरखपुर में। एक भारतीय फिल्म और टेलीविजन अभिनेत्री है amrapali dubey. उन्होंने रहना है तेरी palo ki chhaon me से सुमन के रूप में मुख्य भूमिका निभाई। उन्होंने जी टीवी पर सातवें और मायका में अभिनय किया। वह मेरा नाम करेगी रोशन में भी दिखाई दी थी। दोबारा सराहना पर फिल्म शो प्रेत नाइट्स में थी। जी हाँ, amrapali dubey मूल रूप से उत्तर प्रदेश के गोरखपुर की रहने वाली है। आम्रपाली ने मुंबई के भवना कॉलेज से पढ़ाई की है और आम्रपाली ने टेलीविज़न की दुनिया में सबसे पहले करियर की शुरुआत की थी। और इसके जो टीवी के शो में मुख्य सीरियल के नाम थे वो है saat phere, रहना है तेरे palo ki chhaon me, तेरा नाम मेरा नाम करेगी रोशन और हॉन्टेड नाइट्स। जी हाँ, इसके बाद आम्रपाली ने भोजपुरी इंडस्ट्री में कदम बढ़ाया और सबसे पहले साल 2014 में उन्होंने भोजपुरी सिनेमा में दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ के साथ हम की फिल्म nirahua hindustani 2 से अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत की थी। जी हाँ दोस्तों, आम्रपाली ने और फिर वो बस इसी फिल्म से काफ़ी फेमस हो गई। इसके बाद उन्होंने निरहुआ रिक्शावाला में भी भूमिका निभाई थी, जिसमें अपने अभिनय से लोगों के दिलों पर राज करने लगी। इसके साथ ही हम आपको बता दें कि शुरुआत समय में सबसे ज़्यादा सुर्खियां उन्होंने फिल्म आशिक आवारा, बम बम बोल रहा है काशी और राम लखन से हासिल की थी। इसके बाद जब सबरंग फिल्म उत्सव में आम्रपाली को पुरस्कार मिला तो उन्होंने सभी को शुक्रिया अदा किया और कहा कि भोजपुरी इंडस्ट्री में दर्शकों को मेरा खूब प्यार, क्योंकि उन्होंने मुझे इस काबिल बनाया है और आज के समय में आम्रपाली के नाम से ही भोजपुरी इंडस्ट्री की शुरुआत होती है। जी हाँ दोस्तों, दर्शकों आपको वैसे तो ये बात पता ही है कि लोगों की भोजपुरी इंडस्ट्री के इतिहास में पहली बार किसी गाने को 10 करोड़ से भी ज़्यादा यूट्यूब पे, सोशल मीडिया पे व्यूज़ मिला है। ये गाना रातें दिया बुता के पवन सिंह के फिल्म सत्या का प्रमोशनल सॉन्ग था, जिसे पवन सिंह और amrapali dubey पर फिल्माया गया था। इसके बाद ही आम्रपाली के करियर ने एक नई उड़ान भरी और उसके बाद अब amrapali dubey एक भोजपुरी फिल्म के लिए करीब 7 से 9 लाख रुपए लेती हैं। लेकिन एक बार चलिए फिर से नज़र डालते हैं निरहुआ और आम्रपाली की जोड़ी को लेकर के। जी हाँ, आप सभी को कुछ जानकारी देते हुए बता दें कि आम्रपाली और निरहुआ की जोड़ी तो bhojpuri films में ऐसे ही फेमस है। वैसे बॉलीवुड में अमिताभ बच्चन और रेखा की है। जी हाँ, इन दोनों की जोड़ी को इस सबके चाहने वाले हद से ज़्यादा चाहते हैं और हर फिल्म में इन दोनों की जोड़ी को साथ ही देखना चाहते हैं। दर्शकों भी क्या करें, आम्रपाली और निरहुआ की केमिस्ट्री ही ऐसी है कि मानो ऐसा लगता है कि एक दूसरे के लिए ही ये बने हैं। और आम्रपाली निरहुआ की रिलीज हुई फिल्म ने ऐसा धमाका करा कि इसके बाद दोनों की जोड़ी पूरे भोजपुरी सिनेमा में सबकी जुबां पे छा गई। फिर दोनों ने साथ ही कई सुपरहिट फिल्में की, जिन फिल्मों के नाम है निरहुआ रिक्शा वाला, जो साल 2015 में रिलीज हुई थी, जिसके बाद आया जिगर वाला, वो भी साल 2015 में रिलीज हुई थी और साल 2015 में राजा बाबू भी रिलीज किया गया था, जो कि सुपर डुपर हिट हुई थी। इसके बाद आशिक आवारा और बम बम बोल रहा है काशी। दोस्तों, बम बम बोल रहा है काशी इस वजह से भी खास थी क्योंकि आम्रपाली के इस फिल्म में आम्रपाली निरहुआ तो थे ही, साथ ही बॉलीवुड की देसी गर्ल कही जाने वाली प्रियंका चोपड़ा के प्रोडक्शन में ये फिल्म बनी थी, जिसके बाद आम्रपाली की करियर को एक अलग ही एक स्पीड मिली, एक राह मिला जिसकी स्पीड से वो बढ़ती गई और कभी भी वो पीछे मुड़ के नहीं देखी। इसके बाद निरहुआ चले ससुराल साल 2016 में और राम रखे राम लखन तुमको अल्लाह रखे, बम बम बोल रहा है काशी और राम लखन भोजपुरी के सबसे ज़्यादा चर्चित में से रही थी। ये फिल्में भोजपुरी सिनेमा में एवरग्रीन मूवीज बन गई हैं। जी हाँ, सबरंग फिल्म महोत्सव में आम्रपाली को इन फिल्मों के लिए अवार्ड से भी नवाजा गया है। वैसे भी भोजपुरी इंडस्ट्री में आम्रपाली निरहुआ की जोड़ी को एक अलग पहचान मिली हुई है। साथ ही दर्शकों उनकी जोड़ी को हद से ज़्यादा पसंद करते हैं लोग। इतना ज़बरदस्त अभिनय किया कि फिल्म रिलीज होने के मात्र 3 दिनों में के भीतर ही अपनी लगातार कमाई करने लगे। देखो, फिल्म की story, action scene, chemistry scene, romance moments किस कदर भाए जाते हैं, झलक फिल्म के सफल से ही देखने को मिलती है। इसमें कोई शक नहीं है कि निरहुआ एक बेहतरीन एक्टर और सिंगर और टीवी होस्ट है, पर इसमें निरहुआ का पूरा पूरा साथ आम्रपाली ने निभाया था। इन दोनों के साथ में ही की गई सभी फिल्में भोजपुरी सिनेमा में तहलका मचा चुकी हैं और अब आगे भी ये उम्मीद है कि दोनों की जोड़ी दर्शकों को हंसा हंसा कर लोटपोट करेंगी। दर्शकों के दिलों में समा गए इस दोनों अपनी फिल्म्स के जरिए दोनों के दिलों पर भी राज कर रहे हैं। सुपरहिट फिल्मों के साथ ही दोनों की करियर भी सुपरहिट हो गया है और भोजपुरी सिनेमा में अपने हुनर का डंका बजा रहे हैं दोनों। और आम्रपाली के अभी की फिल्मों की अगर बात की जाए तो इस समय पर आम्रपाली की सबसे बहुचर्चित फिल्म nirahua chalal london की शूटिंग खत्म हो चुकी है और कयास लगाया जा रहा है कि ये साल 2018 में रिलीज कर दी जाएगी। इसके साथ कहा यह भी जा रहा है कि आम्रपाली फिल्म काशी अमरनाथ को आम्रपाली से भी बड़ी होगी ये फिल्म। जी हाँ दोस्तों, आम्रपाली की ये फिल्म काशी अमरनाथ से सुपरहिट साबित होगी। इसके अलावा भोजपुरी के देसी हीरो खेसारी लाल यादव के साथ भी उनकी फिल्म में आम्रपाली ने एक गाना शूट किया है, जो कि खेसारी लाल की फिल्म दुल्हन गंगा पार का है और आम्रपाली के फैंस को उनके इस गाने को देखने का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। इसके साथ ही खेसारी लाल से जब ये पूछा गया कि उन्होंने आम्रपाली से ये गाना क्यों शूट करवाया, तब उनका ये जवाब था कि आम्रपाली भोजपुरी इंडस्ट्री की एक बेहतरीन अभिनेत्री हैं और जब वो ये गाना करेंगी तो खेसारी लाल को ये उम्मीद था कि जिस तरीके से पवन और आम्रपाली का गाना भोजपुरी इंडस्ट्री का नंबर 1 गाना बन चुका है, ठीक उसी तरीके से खेसारी लाल के साथ आम्रपाली का ये गाना किया हुआ भोजपुरी इंडस्ट्री का नंबर 1 गानों में से एक हो जाएगा। इसके साथ ही आम्रपाली को लेकर बहुत सी ऐसी खबरें होती हैं जो कि चर्चाओं में बनी होती हैं, जैसे कि कुछ समय पहले खबर ये आ रही थी कि आम्रपाली फिट से फैट हो गई है। जी हाँ, आम्रपाली के मोटापे को लेकर भी बहुत सारी बातें हुई थी, जिसके लिए आम्रपाली ने दर्शकों की बातों को नज़रअंदाज नहीं किया और अपनी फिटनेस पर ध्यान देने लगी। खबरों की माने तो आम्रपाली भले ही बिजी हो, भले ही वो इंडिया से बाहर हो, भले ही वो अपने फिल्म के शूटिंग में व्यस्त चल रही हो, लेकिन अपने फिटनेस को लेकर के कभी भी वो अपने आप से चूकती नहीं है, बल्कि अपने फिटनेस को लेकर के काफ़ी ज़्यादा ध्यान देती हैं और कम से कम दिन में 2 घंटे और शाम में 2 घंटे ट्रेनिंग लेती हैं। इसके साथ ही खबर ये भी आई थी आम्रपाली को लेकर के कि आम्रपाली इसके साथ साथ बॉक्सिंग भी सीख रही है। जी हाँ, ताइक्वांडो की भी कुछ तस्वीरें आम्रपाली की शेयर हुई थी। खैर दोस्तों, ये तो उन लोगों के बारे में खबर थी, ये वो ऐसी खबरें हैं जो कि एक स्टार को सुपरस्टार बनाती हैं। जी हाँ दोस्तों, कहा जाता है कि फ़ैन है तो स्टार है और स्टार है तो फ़ैन है। ठीक इसी तरीके से आम्रपाली भी अपने फैंस को बहुत ही ज़्यादा ध्यान में रखती हैं और उन्हें जो लगता है कि मेरे फैंस को ये चीज़ें पसंद आएंगी वो वही करवाती हैं। इसका सबसे बड़ा सबूत आपको बता दें कि हाल ही में निरहुआ एंटरटेनमेंट के बैनर तले एक फिल्म का ट्रेलर रिलीज हुआ है, जो फिल्म का नाम है घूंघट में घोटाला। जी हाँ, इस फिल्म को लेकर के कयास ये लगाया जा रहा था कि इस फिल्म में आम्रपाली और निरहुआ नजर आने वाले हैं, लेकिन आम्रपाली के कहने पर निरहुआ ने इस फिल्म में अपने भाई, जी हाँ, परवेज लाल यादव को एंट्री दिलवाई और इस फिल्म को उनके भाई परवेज लाल यादव ने साथ ही उनके साथ 2 हीरोइन मनी भट्टाचार्य और ऋचा दीक्षित ने ये फिल्म को फिल्माया और काफ़ी अच्छा इन दोनों ने इस फिल्म में अपनी अपनी भूमिका निभाई और आम्रपाली के कहने के अनुसार ये फिल्म का ट्रेलर दर्शकों को बेहद पसंद आ रहा है। जी हाँ दोस्तों, निरहुआ ने इस बात का खुलासा किया था कि आम्रपाली के ही कहने पर उन्हें ये लगा कि इस फिल्म में आम्रपाली और निरहुआ को ना होकर परवेज को ये रोल दिया जाए।
यानी कि देखा जाए तो आम्रपाली कहीं ना कहीं भोजपुरी के दर्शकों को बहुत अच्छी तरीके से आंक चुकी हैं कि भोजपुरी दर्शकों को क्या पसंद है, क्या नहीं पसंद। जी हाँ, और शायद इसीलिए आज के समय में वो भोजपुरी इंडस्ट्री की नंबर 1 एक्ट्रेस बन चुकी है। इसके साथ साथ सोशल मीडिया पे भी आम्रपाली के नाम का डंका बजता है। वैसे अब देखा ये जाता है कि साल 2018 में आम्रपाली क्या क्या अपने दर्शकों के लिए लेकर आती है, कौन सी उनकी नई फिल्में होती हैं। कल से मैं फिर एक बार आपके सामने हाजिर होंगी भोजपुरी के किसी नए स्टार्स के जीवन से जुड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, और आपको आपके स्टार से जुड़ी कोई भी जानकारी लेनी हो तो आप इस प्रोग्राम के कमेंट बॉक्स में जाकर बता सकते हैं। साथ ही हमें ये ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारा ये प्रोग्राम कैसा लगा। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त, हम फिर से एक बार आपके सामने हाजिर होंगे भोजपुरी स्टार की खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।